दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज आपके साथ अपनी सच्ची कहानी शेयर करता हूं कि क्रिकेट का मजा मुझे पहली बार दिया मेरे पड़ोस में रहने वाली 19 साल की एक लड़की ने। वह कुंवारी थी, मैंने ही पहली बार उसके पिच पर क्रिकेट में चौके छक्के लगाए। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे पापा एक नशा मुक्ति केंद्र में काम करते थे जो शहर से बाहर बना हुआ था, पर वह केंद्र सिर्फ नाम के लिए था क्योंकि वहां कोई उपचार के लिए नहीं आता था। स्टाफ मेंबर के रहने के लिए बिल्डिंग में कमरे बने हुए थे, तो हम सब वहीं रहते थे। हमारे साथ एक अन्य परिवार भी वहीं रहता था। मेरे पापा की ड्यूटी रात को होती थी, इसलिए वे दिन में पार्ट टाइम जॉब भी करते थे। हमारे साथ जो परिवार रहता था उनकी एक बेटी थी, उसका नाम अर्पिता था। यह कहानी इसी अर्पिता की है। बिल्डिंग के आसपास कोई भी नहीं रहता था, तो समय व्यतीत करने के लिए हम दोनों साथ में ही रहते थे। उस बिल्डिंग में ऊपर एक हॉल था जिसमें टीवी लगा हुआ था। हम दोनों वहीं टीवी देखते थे। दोस्तों, मैं आपको अर्पिता के बारे में बता देता हूँ। वह एक 19 साल की कमसिन लड़की थी और उसका फिगर एकदम मस्त का था। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वह कितनी सेक्सी होगी। हम दोनों के स्कूल की छुट्टियां चल रही थीं, तो हम ज्यादा देर तक साथ में टीवी देखते थे। चूंकि हमारे परिवार का कोई भी सदस्य ऊपर नहीं आता था, इसलिए हम दोनों अकेले ही होते थे। हम दोनों के बीच खुलकर बातचीत होती थी और अधिकतर बात फिल्मों को लेकर होती थी। मैं उसके साथ सनी लियोनी की बात करता था तो वह हंसकर कहती, तुझे सनी की बातें करना बड़ी अच्छी लगती हैं। तो मैं भी कह देता, हाँ, सनी की पुरानी फिल्में बहुत मस्त हैं। वह समझ जाती और कहती, मतलब यह है साले कि तुझे उसकी उन्हीं फिल्मों में ज्यादा मजा आता है। उस दिन भी मैं वही सब बातें कर रहा था। मैंने मजाक में उससे कह दिया, तू सनी की कौन सी वाली फिल्मों की बात कह रही है? तूने देखी भी हैं उसकी वे फिल्में? वह चुप हो गई और धीरे से बोली, हाँ, एक दो देखी थीं। मैंने कहा, अच्छा, जरा बताना कौन सी वाली पिक्चर की बात कर रही है। वह मुझे मुक्का मारती हुई बोली, रुक अभी बताती हूँ। इस तरह से हम दोनों में खूब मजाक मस्ती होती रहती थी, लेकिन इससे आगे कुछ नहीं हुआ। ना ही कभी उसने मुझसे कुछ कहा और ना ही मैंने उससे। एक दिन हमारे परिवार साथ में किसी अन्य सहयोगी सहकर्मी के यहाँ होने वाली शादी में गए थे, पर हम दोनों का मन नहीं था, इसलिए हम घर पर ही थे। हम दोनों के परिवार के सभी लोग चले गए थे। उस वक्त दोपहर के बारह बजे थे। अर्पिता ने कहा, चलो हम ऊपर जाकर टीवी देखते हैं।
मैंने कहा, हाँ चलो। फिर हम दोनों ऊपर जाकर टीवी देखने लगे। थोड़ी देर बाद टीवी देखते देखते अर्पिता की आंख लग गई और वह सो गई। उस दिन उसने पिंक कलर की टी शर्ट और डार्क ब्लू जीन्स शॉर्ट पहनी थी। मैं आपको क्या बताऊं दोस्तों, अर्पिता सोते वक्त क्या सेक्सी माल लग रही थी। जब मैंने उसे देखा तो उसे देखकर मेरा खड़ा हो गया। मैंने अपने आप को रोकने की कोशिश की पर मुझसे खुद पर संयम ही नहीं हो पाया। मैंने उसके करीब होकर उसके मम्मों को हल्के से सहलाना चालू कर दिया। मुझे मजा आने लगा। मैंने दूसरे हाथ से अपना बाहर निकाला और मारने लगा। मैं उसमें इस तरह खो गया कि मैंने अर्पिता के मम्मों को थोड़ा जोर से दबा दिया। इस वजह से उसकी नींद खुल गई और वह डर गई। बोलिए, क्या कर रहे हो तुम? मैं बोला, सॉरी सॉरी अर्पिता, मुझसे गलती हो गई, प्लीज किसी को कुछ मत बताना प्लीज। कुछ देर तक तो वह मुझे घूरती रही और उसकी नजरें मेरे कड़क घोड़े पर टिक गईं। मैंने जल्दी से घोड़े को के अंदर कर लिया। मेरे घोड़े को देखकर उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई थी। वह उठकर मेरे पास आई और बोली, मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। यह कहकर वह मेरे होठों पर किस करने लगी। मैंने भी उसकी कमर को पकड़ा और उसे कस के चूमने लगा। अब हम दोनों एक दूसरे को चूमने लगे। फिर वह नीचे बैठ गई और उसने वापस मेरा घोड़ा बाहर निकाला। मेरा सात इंच लंबा है। मेरे सात इंच को देख वह चौंक गई। मैं बोला, क्या हुआ? अर्पिता बोली, इतना बड़ा है तुम्हारा, मेरी छोटी सी कैसे जाएगा? मैं बोला, तुम टेंशन मत लो, आराम से चला जाएगा, तुम बस इसे लेकर प्यार करो। मैंने अपना लॉलीपॉप उसके मुंह में डाल दिया और वह धीरे धीरे चूसने लगी। वह कमाल का चूस रही थी। कुछ ही देर में मैंने उससे कह दिया, तुम भी सनी लियोनी के जैसे ही चूस रही हो। उसने मुंह से निकाला और बोली, साले हरामी, सनी से भी चुसवा चुका है क्या? मैं हंस दिया और मैंने उसके मम्मों को जोर से दबा दिया। हम दोनों अब मस्ती में आ गए थे। उसने कुछ मिनट तक मेरा लॉलीपॉप चूसा। उसके बाद मैंने उसको खड़ा किया और उसकी शर्ट और वो निकाल दी, साथ ही उसकी टी शर्ट उठाकर मम्मे तक ऊपर कर दी। उसने ब्रा नहीं पहनी थी। फिर मैंने उसको बेड पर लिटाया और उसके मम्मों को दबाने और पीने लगा। अर्पिता के मुंह से सिसकारियां निकलने लगीं। मैं जोर जोर से उसके उसको पीने लगा और काटने लगा। वह बोलने लगी, प्लीज काटो मत, आह दर्द हो रहा है।
थोड़ी देर बाद मैं उसकी पिच पर आ गया। उसकी पिच पर एक भी बाल नहीं था। मैं उसकी चिकनी पिच को चूमने लगा। अर्पिता मेरे चूमते ही पागल हो गई और वह जोर जोर से सिसकारियां लेने लगी और फिर हम दोनों ने मस्त क्रिकेट का मैच खेला। और दोस्तों, मेरी कहानी पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।